Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं थोड़ा अलग वीडियो लाई हूँ आप सबके लिए। आज का वीडियो मेरा ना ही कुकिंग वीडियो है और ना ही मैं कोई टूर करने जा रही हूँ जो मैंने कोई व्लॉग बनाया है, ऐसा भी कुछ नहीं है। आज का वीडियो थोड़ा डिफरेंट है। एक्चुअली काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे एक क्वेश्चन किया जब उन्होंने देखा कि मैं यूट्यूब में वीडियोस डालने लगी हूँ, तो कई सारे मेरे फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव्स जो भी हैं, सबका एक ही सवाल था कि कहाँ से तुमको ये आइडिया आया कि यूट्यूब में वीडियोस डालूँ या कहाँ से आप मोटिवेट कहाँ से हुई। तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ, शेयर करना चाहती हूँ। वैसे तो मैं कई सारे यूट्यूबर्स को देखती हूँ, कई सारे यूट्यूबर्स को मैं 3, 4, 5 साल से फॉलो कर रही हूँ, लेकिन जो सबसे पहले जिस बंदी को मैंने देखा उनका नाम है, उनके चैनल का नाम है Indian vlogger soumali, ठीक है। सबसे पहले मैं जब 4 साल पहले मैंने उनका सबसे पहला वीडियो देखा था, ऐसे ही रैंडमली मैं सारे यूट्यूब में वीडियोस देख रही थी और उनका वीडियो मुझे एक सजेस्ट किया, तो मैंने उस वीडियो को देखा, मुझे काफ़ी अच्छा लगा वो वीडियो। तो मैंने उनके चैनल से निकाल के अपने पसंद से रिलेटेड और 2-3 वीडियोस देखे, ठीक है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा सारे वीडियोस को देखकर, तो मैं उनके चैनल को फॉलो करने लगी, मैं रोज़ उनके वीडियोस देखने लगी। रोज़ इन the sense जब भी वो डालती थी मैं उन वीडियोस को ज़रूर देखती थी और मैं उनसे बहुत हद तक रिलेट कर पाती थी, क्योंकि वो भी एक हाउसवाइफ़ है और 4 साल पहले मैं भी एक हाउसवाइफ़ ही थी। अभी भी मैं एक हाउसवाइफ़ हूँ, लेकिन साथ ही साथ मैं जॉब भी करती हूँ। तो तब मेरे लिए बहुत ईजी था उनसे अपने आप को रिलेट करना। तो तब से मैं उनको देखने लगी और उनसे मुझे इसीलिए मोटिवेशन मिला क्योंकि वो एक हाउसवाइफ होने के बावजूद भी खुद जो वो घर बैठकर कर रही हैं, उसी वीडियो से वो कितने लोगों को इंस्पायर कर रही है। वैसे तो हम 24 घंटे फ़ोन में पड़े ही रहते हैं, टू बी वेरी फ्रैंक हम सब बहुत ज़्यादा फ़ोन यूज़ करते हैं। तो ये जो कोई भी व्लॉगर हो, हाउसवाइफ हो या हाउसवाइफ ना हो या कोई भी हो, जो ये व्लॉगिंग करते हैं या जो भी उनका टाइम स्पेंड या वेस्ट आप बोल लीजिए, कई सारे लोग बोलते हैं कि टाइम वेस्ट है, तो ओके टाइम वेस्ट करते हैं वीडियोस एडिट करने में, साउंड ऐड करने में, जो भी उनका टाइम स्पेंड होता है, मुझे लगता है उससे ज़्यादा टाइम हम फ़ोन में ऐसे ही स्पेंड कर देते हैं, फ़ोन में इधर उधर की चीज़ों को देखने में, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है अगर वो एक हाउसवाइफ होके अपने वीडियोस से मुझ जैसे कई सारे लोगों को इंस्पायर कर सकती है, तो क्यों ना मैं भी अपने वीडियोस के ज़रिए, अगर हर वीडियो के ज़रिए मैं एक बंदी को भी या एक बंदे को भी किसी चीज़ से भी इंस्पायर कर पाऊँ, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। और उनके वीडियोस में मैंने एक चीज़ नोटिस किया, हाउस क्लीनिंग, कुकिंग, सजना धजना, घर सजाना, हर टाइप, घूमना फिरना, खाना, मस्ती और डेली रूटीन, हर टाइप के आपको वीडियोस मिल जाएंगे। तो जो मैं डेली कर रही हूँ उसी को बनाकर, उसी को अगर मैं उसी चीज़ों से अगर मैं किसी को इंस्पायर कर पाऊँ तो उसमें बुराई ही क्या है। और ऐसा नहीं है कि कई सारे ब्लॉगर्स ऐसा बनाते हैं वीडियोस, ऐसा नहीं है कि बस वो अकेली हैं, कई सारे लोग हैं, पर मैंने उनको फॉलो किया इसीलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। वो मेरी इंस्पिरेशन है, इसीलिए मैं आपको उनकी बात शेयर कर रही हूँ। आप देखेंगे वो काफ़ी बिजी रहती हैं, उनका 4-5 चैनल चलता है आज की डेट पे और सारे बाय गॉड्स ग्रेस बहुत ही सक्सेसफुल चैनल्स हैं। लेकिन फिर भी वो सारी सफाई घर की खुद करती है और उनका घर पूरा टिप टॉप नज़र आता है वीडियोस में। वो खुद हमेशा बहुत अच्छे से टिप टॉप रहती हैं। ऐसा नहीं कि हाउसवाइफ है, घर ही में रहती है तो कैसे भी रह लेते हैं, जैसे मोस्टली कई सारे लोग रहते हैं, तो वैसा भी नहीं है। और कुकिंग भी करती हैं, खाना भी खुद ही बनाती हैं, एक बेटा है उनका, बच्चे का ध्यान भी खुद ही रखती है और साथ ही साथ कई सारा जिम्मेदारी वो खुद संभालती है। तो मुझे ये सीख मिली कि एक हाउसवाइफ हूँ तो मुझे ये बहाना नहीं बनाना चाहिए कि कहाँ यूट्यूब में मेरा हॉबी है वीडियोस डालना, पर मैं कहाँ डाल पाऊँगी, मैं तो इतनी बिज़ी रहती हूँ, घर का काम, बच्चा देखना, जॉब करना, ये सब कोई बहाना नहीं होता। बस शौक़ होना चाहिए आपका। अगर आपको शौक़ है तो आप कैसे भी उस काम को कर लेंगे। तो मेरी सबसे फर्स्ट इंस्पिरेशन वो है, सबसे पहले इसीलिए वो है क्योंकि उन्हीं का वीडियो मैंने पहले देखा और उन्हीं को सबसे पहले मैंने सब्सक्राइब किया था। तो तब से लेके आज तक एक अलग सा कनेक्शन सा बन गया है उनसे। ऐसे लगता है मैं उनको कभी देखी नहीं हूँ पर मैं उनको पूरी तरह से जानती हूँ, इस टाइप का लगता है। अगर आप हाउसवाइफ हैं, कोई भी हाउसवाइफ अगर इस वीडियो को देख रही हैं तो आप please Indian vlogger Soumali channel में एक बार जाके देखिएगा और आप शुरू के वीडियोस देखिएगा आज तक के। अभी उनके चैनल में थोड़ा रिसेंटली कुछ ऊपर नीचे अप डाउन चल रहा है तो उसको हम इग्नोर कर सकते हैं, वो हमारे मतलब की चीज़ नहीं है। जो हमें सीखना है हम वो देख सकते हैं। कई सारा आप उनका कई सारा चीज़ देख के बहुत ज़्यादा इंस्पायर होंगे। डेफिनेटली आप उनके चैनल को एक बार चेक कीजिएगा। अगर आपको शौक़ हो वीडियोस देखने का, अगर आपको इच्छा है यूट्यूब में आने का, पर आपको बस एक इंस्पिरेशन या आपको बस एक चाबी की ज़रूरत है, तो आप उनके वीडियोस ज़रूर देखिएगा। और सेकंड मैं नाम लेना चाहूँगी, flying beast एक चैनल है, मैंने ऑलरेडी देखा है, मेरे कई सारे फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स ऑलरेडी उस चैनल को फॉलो किए हुए हैं। तो वो भी गौरव तनेजा जी एक पायलट हैं, उनकी वाइफ भी एक पायलट है, फिर भी इतने अच्छे प्रोफेशन में होने के बावजूद वो अपने शौक़ के लिए यूट्यूब में वीडियोस बनाते हैं। तो क्लियर है ये, job is not an excuse, ठीक है। तो जॉब कोई एक्सक्यूज़ नहीं है कि नहीं मैं तो जॉब करती हूँ, मैं क्यों यूट्यूब वीडियोस बनाऊँ, मुझे क्या ज़रूरत है। हाँ, ज़रूरत किसी को नहीं है, पर अगर आपको इच्छा है, अगर आपको थोड़ी भी मतलब थोड़ा भी आपको मन है यूट्यूब में वीडियोस डालने का, तो आप जॉब को एक एक्सक्यूज़ मत बनाइए, ठीक है। और लास्टली मैं बोलना चाहूँगी, जो हम सबका सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहता है स्पेशली लेडीज़ का, बच्चा छोटा है, अब मैं कैसे वीडियोस बनाऊँ, मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, बच्चे को देखते देखते ही दिन कट जाता है। सही बात है, बच्चे के पीछे बहुत टाइम ज़रूरत होती है देने की बच्चे को, लेकिन mom com india एक चैनल है जो मानसी मैम रन करती हैं और उनके हस्बैंड सौरभ सर भी काफ़ी उनको हेल्प करते हैं, दोनों मिला के ही चैनल को चलाते हैं, लेकिन उसकी मेन है मानसी मैम। तो उनका जब से वो प्रेग्नेंट थी तब से उन्होंने वीडियोस डालना स्टार्ट किए और आज की डेट तक उनका बच्चा जिस स्टेप बाय स्टेप जैसे उसका ग्रोथ हो रहा है, उन्होंने कैसे क्या किया बच्चों का, सारे बच्चे से रिलेटेड आपको एक इतनी सी इतनी बड़ी इन्फॉर्मेशन भी उस चैनल में मिल जाएगी। तो एक बच्चा पैदा किया उन्होंने तो वो उनका एक्सक्यूज़ नहीं बना अपने शौक़ को दबाने का, उनको एक मौका मिल गया, अब मैं इसके ज़रिए लोगों को इंस्पायर कर सकती हूँ। तो वो भी एक चैनल है जिससे मैं बहुत इंस्पायर्ड हूँ, उसका नाम है, फिर से मैं बोल दे रही हूँ, mom com india. और ये सिर्फ मैं अपने इंस्पिरेशन के लिए नहीं बोल रही हूँ, कोई भी अगर लेडीज़ आप देख रही हैं और आपका बच्चा अगर बहुत छोटा है, बहुत छोटा मतलब न्यू बॉर्न बेबी से आप देख सकते हैं 3-4 इयर्स के बच्चे तक का छोटा से छोटा डिटेल आपको उनके चैनल में मिल जाएगा। कोई भी तकलीफ़ हो आप उस चैनल को देख सकते हैं। डेफिनेटली I hope उनके चैनल से आपको हेल्प मिल ही जाएंगी। तो सबसे पहली तीन बात, जो सबसे पहली बात, मैं हाउसवाइफ हूँ, मैं तो घर में बस काम करती हूँ, तो मैं वीडियोस बनाने का समय कैसे निकालूंगी और वीडियोस को मतलब क्या वीडियोस डालूंगी, कंटेंट क्या रहेगा। अगर आप हाउसवाइफ हैं तो आप क्या खाना बना रही हैं दिखाइए, अगर कुछ अच्छा रेसिपीज़ बना रही हैं आप उसे दिखा सकते हैं। अगर आप हाउसवाइफ हैं तो आप क्लीनिंग दिखा सकते हैं, इसी बहाने आपका घर, खुद का घर भी साफ़ रहेगा और आप दूसरे के घर को भी साफ़ करने में लोगों को इंस्पायर करेंगे, ठीक है। और तीसरा टॉपिक है, अगर आप हाउसवाइफ हैं और इतना टाइम बच्चे, हस्बैंड, इन लॉज या जो भी हैं आपके घर में, जो भी फैमिली मेम्बर्स हैं, उनको देने के बाद भी आप अपने शौक़ को पूरा कर रही हैं यूट्यूब में वीडियोस डाल के, तो ये भी एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन की बात है। सेकंड हमारा एक्सक्यूज़ रहता है वो है मैं जॉब करती हूँ, मुझे वीडियोस डालने का टाइम नहीं है। तो Not only गौरव तनेजा, ऐसे कई सारे यूट्यूबर्स हैं जो जॉब करते हैं लेकिन साथ ही साथ अपना शौक़ भी पूरा कर रहे हैं। व्लॉगिंग का शौक़ हो गया या कोई भी किसी भी चीज़ से रिलेटेड शौक़ है आपको वीडियोस डालने का, तो वो पूरा कर रहे हैं। मैं उनका नाम इसीलिए ले रही हूँ क्योंकि मुझे उनसे इंस्पिरेशन मिला, ठीक है। तो जॉब करते हुए वीडियोस डालने के लिए वो है सबसे अच्छे एग्जाम्पल देने के लिए। आप वीडियोस देखिए, उनके पहले के वीडियोस देखिए, अभी के वीडियोस देखिए, हमेशा आपको एंटरटेनमेंट मिलेगा। बहुत ही अच्छे हैं दोनों, हस्बैंड वाइफ दोनों बनाते हैं वीडियोस, वाइफ भी इंक्लूडेड, फैमिली व्लॉग्स बनाते हैं उन लोग। तो सिर्फ गौरव सर नहीं होते हैं, पूरी फैमिली होती है। कभी वो दोनों हस्बैंड वाइफ होते हैं और उनकी बच्ची है, छोटी बच्ची, तो वो भी रहती है हमेशा व्लॉग में, तो आपका एंटरटेनमेंट भी हो जाएगा। तो job is not an excuse. और तीसरी बात, सबसे बड़ी बात लेडीज़ के लिए, मेरा छोटा बच्चा है, मुझे तो समय ही नहीं है, शौक बहुत है पर समय नहीं है वीडियोस डालने का। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप सबसे पहले mom com india चैनल को सर्च कीजिए, उसके बाद स्टार्टिंग से आज तक के उनके अभी उन्होंने व्लॉग्स भी डालने शुरू किए हैं, तो अगर आप व्लॉग्स में इंटरेस्टेड नहीं हैं तो उसे मत देखिए, आप उनके पहले की वीडियोस देखिए, शुरू से उन्होंने जब से डालना शुरू किया। उनका बेबी अभी शायद 3 या 4 इयर्स का है I guess, तो उसका उस बच्चे का भी एक चैनल है, तो बच्चा जो एक्टिविटीज़ कर रहा है वो भी वो एक चैनल के ज़रिए सारे मेमोरीज़ को उन लोग इकट्ठा कर रहे हैं ताकि बच्चा आगे जाके देख पाए और खुश हो पाए। तो वो चैनल आप सबसे पहले जाके देखिए। अगर आपका ये एक्सक्यूज़ है कि शौक़ तो मुझे भी है लेकिन मेरा छोटा बच्चा है, बच्चा मेरा भी बहुत छोटा है, 3 साल का ही है, तो फिर भी बस शौक़ है और कई सारे लोगों से मुझे इंस्पिरेशन मिला। वो 3 मेन नाम मैंने आपको बता दिया। सबसे पहला channel Indian vlogger Soumali, second channel flying beast और थर्ड चैनल है mom com india. ये तीनों चैनल से मुझे मेरे जो तीनों एक्सक्यूज़ थे वीडियोस नहीं डालने के, वो सारे ख़त्म हो गए और मैं इंस्पायर हो गई कि मुझे वीडियोस डालने हैं। अगर आपको मेरे फॉर एग्जांपल अभी मैं जो वीडियो बना रही हूँ, अगर आप इस वीडियो को देख के जितने आज 200 लोग देख रहे हैं, लेकिन हो सकता है अगर आपकी कृपा रहे, आपका प्यार रहे, तो हो सकता है आगे जाके 2000 लोग देखे या 2 लाख देखे। भगवान करे 2 लाख लोग देख ले कभी, आज से 10 साल लगे या 2 साल लगे, अगर देखे और उसमें से एक बंदी भी अगर इंस्पायर होती है कि हाँ मैम ने सही कहा है, तो मेरा ये वीडियो बनाना बिल्कुल सक्सेसफुल रह जाएगा।
तो यही था मेरा रीज़न। मैं सबको अब पर्सनली हर किसी को तो मैं बता नहीं सकती इतनी लंबी स्टोरी, तो मैंने सोचा मैं एक छोटा सा वीडियो बनाती हूँ और डाल देती हूँ। मेरे चैनल में आज की डेट पे 200 से ऊपर सब्सक्राइबर्स हुए हैं। मेरा जस्ट 3.5-4 मंथ्स कंप्लीट होने वाला है, मैंने चैनल बनाया है। आप सबके प्यार की वजह से इतने सब्सक्राइबर्स हुए हैं, व्यूज़ भी थोड़े बहुत आ रहे हैं। और I hope अगर आपको अच्छा लगे मेरा चैनल, अगर आपको कुछ भी इंटरेस्टिंग लगे इस चैनल में या इन्फॉर्मेशन मिले आपको इस चैनल से, या आपको अच्छा लगे मेरे वीडियोस को देखना, तो मैं उम्मीद करती हूँ मेरे सब्सक्राइबर्स आगे बढ़ेंगे, काफ़ी सारे लोग मेरे चैनल को देखेंगे और किसी ना किसी को किसी ना किसी वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ हेल्प मिल जाएगी। कभी हो सकता है मैं ट्रैवल के ज़रिए कोई जगह की इन्फॉर्मेशन दूँ, कभी मैं कुछ अपनी नई रेसिपी शेयर करूँ आपसे जिससे आपको वो बनाने में हेल्प हो, या कभी हो सकता है मैं जब यूट्यूब से जुड़ी हूँ, आप सबसे मैं जुड़ी हूँ, तो मेरे लाइफ से रिलेटेड कुछ मैं आपसे शेयर करूँ। जैसा कि मैंने ये वीडियो बनाया कि मैं क्यों यूट्यूब में वीडियोस डालना स्टार्ट की, मेरा आइडिया कहाँ से, यूट्यूब में वीडियोस डालने का आइडिया कहाँ से आया। एक्चुअली आइडिया बहुत पहले से ही आया, बहुत पहले से मन था, लेकिन जस्ट एक मैंने कहा ना एक किक की ज़रूरत थी जो मुझे इन तीनों चैनल से मिल गया और मैंने स्टार्ट कर दिया। थोड़ा लेट हुआ मुझे स्टार्ट करने में, बट I hope अब जब स्टार्ट हुआ है तो सब कुछ अच्छा जाएगा और एक दिन, कभी ना कभी एक दिन, let's hope for the best, मेरा चैनल ज़रूर आगे बढ़ेगा। और तो उम्मीद है आप मेरे चैनल को हेल्प करेंगे और किसी को भी अगर थोड़ा भी इंस्पिरेशन मिला हो मेरी इस वीडियो से तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको लगता है किसी आपके फ्रेंड या फैमिली मेम्बर को इस वीडियो से थोड़ा भी इंस्पिरेशन मिलने वाला है तो आप उनसे भी डेफिनेटली ये वीडियो शेयर कीजिएगा। तो थोड़ी बहुत चीज़ें मुझे आती हैं, कुकिंग आती है, कुछ मुझे अपना पर्सनल चीज़ शेयर करना है तो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। जो मैं आपसे कनेक्ट करने लगी हूँ अब, तो डेफिनेटली मैं चाहूँगी हम और भी ज़्यादा कनेक्शन अपना बढ़ाएं और हमारा रिलेशन काफ़ी अच्छा हो। तो इसीलिए मैं आपसे पर्सनल चीज़ें भी कुछ शेयर करूँगी जो शेयर करने जैसी चीज़ें हों जिससे आपको अच्छा लगे कुछ। और कहीं अगर मैं घूमने जाती हूँ तो मैं डेफिनेटली उसका व्लॉग बनाती हूँ। और सबसे बड़ी बात, मेरे चैनल का सबसे एक नॉर्मल चीज़ मैंने मेंटेन की है शुरू से, कुछ भी मैंने दिखावा नहीं किया है। जो मैं हूँ, जैसी मैं हूँ, जितनी सिंपल से सिंपल भी आपको इस चैनल में वीडियोस दिख जाएंगी और थोड़ी जैसी मैं हूँ वैसे ही मैं प्रेजेंट करती हूँ। ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा कुछ फैंसी प्रेजेंट कर रही हूँ, क्योंकि देखिए मुझे ये वीडियोस डेली डालने हैं तो मैं बहुत ज़्यादा फैंसी नहीं कर सकती। मैं दिखावा 2 दिन कर सकती हूँ, 2 महीने कर सकती हूँ, उससे ज़्यादा तो नहीं कर सकती ना। इसीलिए मैंने सोचा है जैसी मैं हूँ बिल्कुल वैसे नेचुरल वीडियोस बनाऊँगी ताकि लॉन्ग टर्म तक मैं नेचुरल ही रह पाऊँ, दिखावा मैं ज़्यादा देर तक नहीं कर सकती। तो इसीलिए अगर मेरे चैनल के आपको ये सिंपल और सोवर व्लॉग्स अच्छे लगते हैं, अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलिए फ्रेंड्स। कई लोग होते हैं जो देख के चले जाते हैं बट लाइक नहीं करते। अगर आपको पसंद आए तो डेफिनेटली एक लाइक कर दीजिए, इससे वीडियो बनाने वाले को भी एक मोटिवेशन मिलता है। और आपको जो अच्छा लगे उस वीडियो का आप डेफिनेटली कमेंट कीजिए। अगर आपको कुछ अच्छा ना लगे तो वो भी कमेंट कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छा ना लगे तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, वो कोई बड़ी बात नहीं है। ज़रूरी नहीं है हर किसी को हर वीडियो अच्छा लगे, तो वो सब मोस्ट welcome, appreciation भी welcome. और जो नहीं अप्रिशिएट कर रहे हैं, कोई चीज़ उनको अच्छी नहीं लगी तो उसके लिए भी हम तैयार हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये वीडियो मैं यहीं एंड करती हूँ। मैं कई सारे फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स को इस वीडियो के ज़रिए अपना मैसेज पहुंचा दिया मैंने कि मैं क्यों यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया मैंने अपना, मैं क्यों वीडियोस डालने लगी। तो चलिए, नमस्ते, बाय बाय।